Hello guys, welcome back to my channel once again. So मैं Pankaj Kumar इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूँ कोड फोर्स पे होने वाला 2023 का पहला कॉन्टेस्ट Hello 2023। ओके, सो ये डिव वन एंड डिव टू सबके लिए रेटेड है। ओके, एंड यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं सेकंड प्रॉब्लम के बारे में, जो कि एक कम आ, मैं बोलूँगा कंस्ट्रक्टिव एल्गोरिदम का क्वेश्चन है। ठीक है, जहाँ पे आपको लाइक थोड़ा सा मैं बोलूँगा एक तरीके का मैथमेटिकल सिंपल लॉजिक टाइप का क्वेश्चन जो आपको आईक्यू एक तरीके से टे, टेस्ट कर लेता है। ठीक है, तो हम लोग इस क्वेश्चन को यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। एंड इसके पहले मैंने first question hall of fame का वीडियो अपलोड कर दिया है एंड उसका लिंक ऊपर आपको आई बटन पे आ रहा होगा, तो अगर आपने नहीं देखा तो फटाफट जाओ वहाँ पे आप देख लेना। ओके, एंड अगर चैनल को नहीं Subscribe किए हो एंड मेरा कंटेंट अगर आपको अच्छा लगता है किसी भी वीडियो देखने के बाद, तो आप ज़रूर से Subscribe कर लेना। हम लोग यहाँ पे सेकंड को डिस्कस करते हैं। ओके, यहाँ पे बोला जा रहा है कि आपको एक एक एरे को कंस्ट्रक्ट करना है सच डेट, यहाँ पे कुछ दो कंडीशन है। Okay, each element is an integer number different from zero. तो लाइक जो नंबर होगा वो एलिमेंट का जो वैल्यू होगा वो जीरो नहीं होना चाहिए, कुछ भी हो सकता है। तो इसने इंटीजर बोला, इंटीजर में आप कोई भी वैल्यू ले लो, बट यहाँ पे आउटपुट में आपको एक एक रेंज दिया है कि minus five thousand to five thousand के बीच का वैल्यू होना चाहिए, राइट। तो ये चीज़ को आपको कंसीडर करना है, बट आप यहाँ पे पढ़ोगे तब पता आपको चलेगा। यहाँ पे I hope कि लिखना चाहिए था इनको, बट कोई नहीं। For each pair of adjacent element, तो जितना भी एडजेसेंट एलिमेंट का जो पेयर बनेगा उनका जो सम होगा वो पूरे एरे का सम होगा। लाइक जब मैंने फर्स्ट अटेम्प्ट इस क्वेश्चन को पढ़ा तो मुझे लगा यार क्या है ये, फिर ध्यान है अच्छा ओके फर्स्ट फर्स्ट में ये कह रहा है कि जीरो ही होना ही नहीं चाहिए, तो okay there is something different in the question. So यहाँ पे क्या बोला गया है कि आपको पांच नंबर लेट सपोज आपने मैंने एन इक्वल टू फाइव दिया या ओके, तो A B C D E आपने फाइव नंबर बताए, फाइव इंटीजर बताए, इसमें से कोई भी number A B C D कोई भी जो है जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए, कोई भी नहीं। एंड ए प्लस बी का जो सम है वो तुम्हारा A plus B plus C plus D plus E. इस तरीके का अगर मैथमेटिकल इक्वेशन बना के solve करने बैठे तो बिल्कुल नहीं हो रहा था मेरे से, तो यार ये ये चीज़ बिल्कुल नहीं मेरे से हुआ। ये सेम चीज़ होना चाहिए, बी प्लस सी फिर सी प्लस डी फिर डी प्लस सी, तो ये सब एडजेसेंट पेयर है और एडजेसेंट पेयर का जो सम है वो पूरे एरे का सम है। ओके, ये चीज़ है। ओके, एंड आपको बस यही बताना, अगर पॉसिबल नहीं है, ठीक है, लेट सपोज कि किसी वैल्यू के लिए पॉसिबल नहीं है तो उस केस में आपको नो प्रिंट करना, और अगर पॉसिबल है तो यस प्रिंट करना।
यहाँ पे लिखा it can be proven that a solution exist then there also exist one which satisfy the additional constraint on the range. इस रेंज की बात कर रहा five minus five thousand to plus five thousand. तो अगर एक एक सॉल्यूशन या एक से ज़्यादा सॉल्यूशन प्रेजेंट है उस पर्टिकुलर एन के लिए तो इस रेंज में हमेशा आएगा, तो इसके लिए आपको टेंशन नहीं लेना, राइट। हम लोग बात करेंगे यहाँ पे, ठीक है। देखो यहाँ पे ऐसे क्वेश्चन में मोस्टली मैं बताऊँ अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से तो डिफ्रेंशिएट एन की वैल्यू पे मैं करता हूँ ऑड एंड इवन के लिए। यहाँ भी कुछ इस तरीके से वर्क किया, एन ऑड है तो अलग चीज़ हो रहा है एंड एन इवन है तो अलग हो रहा। ये मैं ऐसे बोलूँगा या ऐसे इसको लिख देता हूँ एन ऑड, राइट, तो कन्फ्यूजन आपको भी नहीं रहेगा। और एन इवन, देखो इवन वाला थोड़ा सा सोचना इजी है, क्यों? क्योंकि किसी भी पर्टिकुलर नंबर के लिए x minus x, x minus x आप अगर प्रिंट कर दो अल्टरनेट ऑर्डर में, ठीक है, तो ये हमेशा एक्सेप्टेबल होगा। ओवरऑल सम जो होगा वो जीरो है और हर एक एडजेसेंट एलिमेंट का सम जो है वो भी जीरो है, राइट। तो ये चीज़ आपका इवन नंबर के लिए इजीली आप लिख सकते हो, इजी मैं बोलूँगा, ठीक है। किसी भी नंबर को लिख दो। अब क्योंकि उसने बोला माइनस फाइव थाउजेंड से फाइव थाउजेंड, हम प्लस वन माइनस वन चलते हैं, मैंने minus one plus one minus one plus one minus one plus one, ठीक है। आप चाहो फाइव को ले लो प्लस, अब देखो जरूरी नहीं कि ये प्लस फाइव होगा, आप इसको माइनस फाइव फिर प्लस फाइव ऐसा रखो, ये फाइव है, ठीक। अल्टरनेट प्लस माइनस का कॉम्बिनेशन आपको लेना है तो इसमें एक्सेप्टेबल होगा। तो इसमें आपके पास बहुत बहुत सारे हैं आंसर, तो लाइक कुछ भी आप प्रिंट कर दो। प्रॉब्लम ऑड वाले में है और मैंने स्ट्रगल इसी में काफ़ी किया। इसमें क्या है, इसमें एक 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 मैंने दो तीन महीने पहले तो सीरीज लिखा, ठीक है। मैं फाइव के लिए लिखता हूँ और सेवन के लिए लिखता हूँ, एन इक्वल टू फाइव। चलो इसको पहले डिलीट करते हैं। मैं दो दो एन और फाइव एन एन सेवन के लिए लिखूंगा, एन फाइव के लिए लिखूंगा और एन सेवन के लिए लिखूंगा। और आप पकड़ लेना, अगर आपको समझ में आ जाए तो आप लाइक यहाँ पे देख लेना कि कैसे बन रहा है सीरीज। फाइव के लिए क्या होगा, वन, ठीक है, minus two, one, minus two, one, okay, ये हो गया। सेवन के लिए अगर आप इसी को लिखने बैठोगे तो नहीं होगा, ये एक्सटेंड करोगे इसको तो नहीं बनेगा। वहाँ पे आपके पास बनेगा two minus three, two minus three, two minus three and then two then minus three, sorry दो चार दो छः, ठीक है, हो गया। माइनस थ्री अब लिखने की जरूरत नहीं है। फिर इसको नाइन के लिए एक्सटेंड करोगे तो नहीं होगा। मैंने इस ऐसे लाइक हो सकता है इसे और भी अप्रोचेज होंगे और भी तरीके के सोल्यूशन यहाँ पे हो सकता है, बट मैं अपना अप्रोच यहाँ पे डिस्कस कर रहा हूँ। ये इसमें देखो ओवरऑल सम जो है, ओवरऑल ओवरऑल इसका जो सम है वो माइनस वन है, एंड किसी पर्टिकुलर दो नंबर का सम ले लो, ये भी जो है माइनस वन है, ओके। ये तो यहाँ पे ये चीज़ें आपका एक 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 पैटर्न मिल रहा पाँच के लिए। सेवन में देखो तो इसका ओवरऑल का सम आपका माइनस वन है एंड ये पर्टिकुलर टर्म के लिए भी आपका माइनस वन है, ठीक है। यहाँ पे आपको क्या इस, इससे मुझे क्या लॉजिक मिला, एन बाई टू माइनस करना है आपको और n by two minus one को पॉजिटिव रखना है, ठीक है। तो इससे ओवरऑल क्या होगा, हमेशा एक तो इन दोनों नंबर के बीच में एक का डिफरेंस होगा, okay, and number of occurrences देखो इसका, इसका तीन होगा और इसका जस्ट एक होगा, ठीक है। तो इसका like three into one minus two into two minus one, overall sum minus one है और किसी दो नंबर का सम, लाइक अगर आप इसको पर्टिकुलर एन बाई टू पे देख रहे हो तो एन बाई टू इसको लिख रहे हैं माइनस वन अब plus minus n by two, इसको ये निगेटिव ऑलरेडी प्रिंट कर रहे हैं, इसको पॉजिटिव में प्रिंट कर रहे हैं, तो यहाँ पे भी डिफरेंस आपका जो है वो माइनस वन है। दोनों केस में आपको एक जनरल फॉर्मूला के रूप में आपको दिख रहा है कि ये माइनस वन और माइनस वन आ रहा, ठीक है। तो ये मैंने निकाला फोर, लेकिन ये थ्री के लिए एक्सेप्टेबल नहीं होगा, n not equal to three. N three में क्या होगा, थ्री बाई टू करोगे तो आप वन, ठीक है, and one minus one zero, क्योंकि और इसने बोला कि जीरो आपको लेना नहीं है, तो इस वजह से यहाँ पे ये भी कट जाएगा, ठीक है, ये ये आपको नहीं होगा, वरना आपको हो जाता है ये चीज़ें भी, जीरो वन जीरो कर देते आप, ठीक है। बट यहाँ पे क्योंकि जीरो लेना नहीं है तो इस, इस एन इक्वल टू थ्री के लिए हमें यहाँ पे नो प्रिंट करना होगा, देन यहाँ पे सी आउट सिर्फ हमें नो रखेंगे, ओके, ये होने वाला। तो सिर्फ एक एक वैल्यू के लिए पे नहीं होने वाला, फॉर अदर एन, एन अगर ऑड है तो यहाँ पे प्रिंट होगा n by two minus one, n by two negative sign के साथ, n by two minus one minus n by two, और इस तरीके से ये सीरीज कंप्लीट करेंगे, ओके। यही सेम चीज को बस मैंने कोड में किया है, ठीक है। तो एन एन ऑड है तो एन इक्वल टू थ्री पे नो प्रिंट किया, अदरवाइज यस प्रिंट किया, एन बाई टू निकाला, n by two minus one negative n by two, और सिंपली ये चीज़ें one to n time print होगा। अल्टरनेट यहाँ पे हमने चेक कर लिया इसको, ठीक है। और ऑर्डर नंबर हो गया एन नंबर, इवन नंबर के लिए यस प्रिंट करो और यहाँ पे आप कुछ भी प्रिंट करो, लाइक फाइव फाइव को तो फाइव माइनस फाइव, अगर आपको वन प्रिंट करना तो वन माइनस वन, कुछ भी चलेगा, राइट। तो यहाँ पर ये पार्ट वाला इजी था, ओके। सो आई होप कि आपका इसके रिगार्डिंग जो डाउट था वो क्लियर हो गया होगा। एंड ऐसे क्वेश्चन में यार अगर आपको लाइक ये समझ नहीं आ रहा कि कैसे इस तक अप्रोच करें, तो ऐसे क्वेश्चन की थोड़ी बहुत प्रैक्टिस कर लो, उससे आपको आइडिया अराउंड लग जाएगा कि हाँ क्वेश्चन को किस राउंड से हम लाइक सोचना शुरू करेंगे एंड कहाँ तक वो जाएगा, राइट। और ये थोड़ी सी मतलब ऐसा नहीं है कि मतलब आप कोई एक एल्गो सीख लो और ऐसे क्वेश्चन को बना लो, मुझे तो नहीं लगता ऐसा, क्योंकि थोड़ी सी ये मतलब एक मैं बोलूँगा एक्सपीरियंस से शायद आपको समझ में आएगा कि क्वेश्चन को कैसे solve करना, राइट। ठीक है, मेरा, मेरा हर एक क्वेश्चन में लगभग कुछ इस तरीके का अप्रोच मैं रखता हूँ एंड काफ़ी अब तो क्वेश्चन solve हो जाते हैं अगर बी रेंज तक में आएगा इस तरीके का क्वेश्चन तो। ओके, सो अगर कोई डाउट बचता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बताओ एंड क्वेश्चन का लिंक, कोड का link, Discord server and Topmate services यहाँ पे जो मैं अवेलेबल कर रखा हूँ आपके लिए। ओके, तो इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप जाओ एक्सप्लोर करो। एंड मैं कहूँगा कि अगर कोई डाउट है आपको रिगार्डिंग इंटरव्यू या किसी क्वेश्चन के रिगार्डिंग किसी भी तरीके का आपको डिस्कशन करना है, डाउट solve करना है, तो आप यहाँ पे स्लॉट अपना बुक कर लो फटाफट। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में, टिल now bye bye.